हेलो एब्रिवान वेलकम टू मैं चैनल वेब आप सोशियोलाजी आज हम इस वीडियो में डिसकस करेंगे वेस्ट बेंगल स्टेट युनिवेसिटी बारा साथ से जो पीचडी एडमिशन 2021 से रिलेटेड नोटिफिकेशन अपडेट हुई है उसके बारे में तो फिर चलिए चलते हैं ओफिशियल वेबसाइड में जैसे कि देख सकते हैं यह वेस्ट बेंगल स्टेट युनिवेसिटी का ओफिशियल वेबसाइड है इस वेबसाइड का लिंक में वीडियो के डिसक्रिप्शन में भी डाल दूँगा ओके नोटिफिकेशन डाउनलोड करने के लिए करने के बाद में पीच्डी सेलेक्ट कर लेना है देन कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा जहां पर देख सकते हैं कुछ नोटिफिकेशन अपडेट हो रही है तो सिंप्ली आप सभी के इस ऑप्शन पे क्लिक कर देना है जो कि है नोटिफिकेशन फॉर एड्मिशन आटमेटिकली डाउनलोड हो जाएगा जैसे कि देख सकते हैं वेस्ट बेंगल स्टेट उनिवेसिटी बारा साथ कोलकाता यह नोटिफिकेशन अपडेट किया गया है 0508-2021 यानि कि 5 अगस्ट 2021 को ओके नेक्स देख लेते हैं नोटिस फो एड्मिशन इन पीच्डी नेक्स देख लेते हैं इट इस यहरवार नोटिफाइड डाट अप्रिकेशन इन पीच्डी इन पीच्डी इन देपार्टमेंट ऑफ एड्टुकेशन इंग्लिश फिलोसोपी माइक्रोबाइलोजी और वेस्ट पेंगल स्टेट उनिवेसिटी बारा साथ अनली नेट, मैं आप सभी को एजिक्रेशनल क्वालिफिकेशन बता देता हूं अगर आपके पास मास्टर्स डिग्री यानि की में 55% मार्क्स है और इसके अलावा आपके पास अगर नेट या फे सेट या फे जियार एफ है तो ही आप सभी इस फॉर्म को फिल अप कर सकते हैं ओके अधर सभी को बता देता हूं इस फर्म इसी पी डियस में मिल आप सभी को नीचे में छोड़ी दिर बाद में आप सभी के अबर घ्री नेक्स देख लेते हैं, downloaded form is to be submitted along with the application fee of Rs. 1000, Rs. 500 for SC, SD candidates either in cash or in the form of demand draft to the university counter. आप सभी को application form fill up करके और application fee submit करना है university के counter में, okay, SC, SD candidates को 500 याने के 500 रूपे और others candidates को 1000 याने की 1000 रूपे application fee submit करना पड़ेगा by cash या फिर demand draft के थ्रू से, okay, university के counter में. यहां पर timing भी दिया गया है, 11 a.m. to 3 p.m. on any date from 5th August 2021 to 30 September 2021, याने की 11 बज़े से लेके 3 बज़े तक, 5 अगस्ट से लेके 30 September 2021 के बीच में, Mondays and Thursdays, Somber और गुरुवार के दिन, आप सभी application form और application fee submit कर सकते है, university के counter में, okay. नेक्स्ट यहां पर देख सकते है, candidates who want to submit the application fee in the form of draft must know that it should be payable in favor of West Bengal State University. अगर आप सभी draft के थ्रू से application fee payment करना चाहते हो, तो आप सभी को draft बनाना पड़ेगा in favor of West Bengal State University, okay. नेक्स्ट देख लेते हैं, for philosophy area of research interest यहां पर दिया गया है, social and political philosophy, then for English research interest यहां पर दिया गया है, आप सभी check out कर लिजेगा, तो यहां पर देख सकते हैं, applicants are asked to submit a proposal of research work in 1000 words, आप सभी को research proposal भी submit करना है, 1000 words में, okay. नेक्स्ट डिपार्टमेंट देख लेते हैं, कौन-कौन से डिपार्टमेंट में और कितनी vacancies आई हुई है, okay. यहां पर category wise divide कर दिया गया है, मैं सिब डिपार्टमेंट और total vacancies ही mention करूंगा, category wise आप सभी check out कर लिजेगा, okay. नमबर वान पर देख सकते हैं, education, total vacancies है 15, then English में है 4, then philosophy में है 2, then microbiology में है 2, okay. नेक्स्ट यहां पर fee structure दिया गया है, okay. category wise divide कर दिया गया है, fee structure आप सभी check out कर लिजेगा, मैं scroll down करता हूँ, video pause करके, अच्छी तरीके से fee structure check out कर लिजेगा, okay. नेक्स्ट यहां पर देख सकते हैं, application form, आप सभी को fill up करना है, यहां पर देख सकते हैं, आप सभी को अपना recent self-attested color password size photograph face करना है, okay. देन form को fill up करना है, जैसे यहां पर name of the applicant, okay. यहां पर देख सकते हैं, course applied for यहां पर mention करना है, then department, then यहां पर name देना है, block letter में, then यहां पर category select करना है, then gender, then date of birth, then nationality, fathers और mothers और गार्जेन नेम, इसी तरीके से आप सभी को पूरा form fill up करना है, अच्छी तरीके से, okay, block letter में fill up कीजेगा, okay guys, देना आप सभी को, यहां पर date, then place, then यहां पर signature करना है, running handwriting में, okay. यहां पर देख सकते हैं, और एक section है, यह श्रीप office use के लिए है, okay. नेक्स्ट, मैं आप सभी को बता देता हूं, application form fill up करने के बाद में, कुछ documents भी आप सभी को attach करना है, जैसे कि देख सकते हैं, please do not forget to attach self-attested copies of the post-graduation mark sheets, graduation mark sheets, madhyamik mark sheets, along with admit card or certificate for age proof, उच्चा madhyamik mark sheet and certificate and latest validated caste or tribe NPS certificates if applicable. आप सभी को self-attested photocopies भी attach करना है, application के साथ में, okay. जैसे कि देख सकते हैं, PG का mark sheet, then graduation का mark sheet, then class 10 यान के madhyamik mark sheet, then madhyamik admit card for age proof, okay, या फिर certificate, then उच्चा madhyamik, क्यान के class 12 का mark sheet and certificate, then latest validated caste certificate, या फिर tribe certificate, अगर आप कोई भी reserve candidates हो, तो आप सभी को category certificate attach करना है, और अगर आप PH candidates हो, तो PH certificate भी attach करना है, okay. नेक्स्ट यहाँ पर देख सकते हैं, candidates who are employed, please also attach original copy of no objection certificate. अगर आप कहीं पर job करते हो, तो आप सभी को NOC certificate भी attach करना है, application form के साथ में, okay. नेक्स्ट candidates who have completed MFIL and want to apply for PhD program should submit their MFIL certificate in order to get waiver from PhD course work if admitted. अगर आप सभी ने MFIL course किया है, तो उसका भी certificate attach करना पड़ेगा, okay. इससे आप सभी को PhD के course work में waiver मिल जाएगा, अगर आप सभी admitted हो जाते हो, तो, okay. यह पर declaration दिया गया है, read out कर लिजएगा, okay. फिर से मैं आप सभी को एक बार बता देता हूँ, कैसे आप सभी को application form submit करना है, पूरा application form fill up करने के बाद में, जितने भी documents mention किये गया है, उन सभी का photocopies करके, self-attestate करके application form के साथ में attach करना है, okay. सभी documents attach किजेगा, करने के बाद में, आप सभी को by hand university के counter में application form और application fee submit करना है, ओके, यहाँ पर university counter mention कर दिया गया है, okay. बाई हैंड ही आप सभी को submit करना है, by post मत send किजेगा, otherwise आप सभी के application cancel भी हो जा सकता है, okay. और application fee के बारे में भी मैंने आप सभी को बता ही दिया है, आप सभी cash में भी payment कर सकते है, application fee, या फिर draft के थू से भी payment कर सकते है, okay. वो भी आप सभी को university counter में ही submit करना पड़ेगा, application form के साथ में attach करके, okay. तो फिलाल इस notification ने बस इतना ही है, अगर वीडियो informative लगी हो तो वीडियो को like कर दिजेगा, अगर आप सभी इस channel पे नए हो तो चैनल को subscribe करके, bell icon को press करके, all option पे set कर दिजेगा, ताकि मैं कोई भी videos upload करूँ, तो सबसे पहले आप सभी को notifications मिल जाए, okay. तो फिर चलिए आज के लिए बस इतना ही, thanks for watching, take care, jayhin.